जोहार, आदाब, नमस्कार। बीच बहस में आज हम बात करेंगे उस मुद्दे की जिस मुद्दे पर पूरे देश में बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है और उस चर्चा की वजह से मामला पार्लियामेंट में गया और पार्लियामेंट ने उसे संयुक्त पार्लियामेंट्री कमेटी को सौंप दिया उस पर विचार करने के लिए, इसलिए कि उस पर वाद विवाद थोड़ा ज़्यादा हो रहा था। वह इशू है waqf बोर्ड। अब ये वक्फ क्या होता है, उसके लिए बोर्ड क्यों बनता है, यह भी हम जानेंगे, यह भी समझेंगे, उसकी जिम्मेदारियां क्या है और उसमें संशोधन को लेकर के आखिर इतना चिल्लपों क्यों है, क्यों ज़्यादा परेशानी है। इसके लिए हमारे साथ एक्सपर्ट हैं बीच बहस में, उनसे मैं परिचय कराता हूं, उसके बाद हम विषय पर चर्चा करेंगे। हमारे साथ हैं मौलाना असगर मिसबाही साहब, जो जैक झारखंड स्वशासी परिषद जो था, स्वायत्त परिषद, उसके भी सदस्य रहे और अल्पसंख्यक आयोग के भी सदस्य रहे और वैसे मौलाना हैं, पढ़ाते भी हैं मदरसे में और नमाज भी अदा कराते हैं। स्वागत है आपका, नमस्कार। हमारे साथ है कमाल खान साहब, जो अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष रहे हैं कई बार, आपका भी स्वागत है। हमारे साथ हैं अख्तर हुसैन साहब, जो पत्रकार हैं, आपका भी स्वागत है। हमारे साथ हैं इफ्तिखार हसन, जो सामाजिक कार्यकर्ता है। आप चारों का स्वागत, सबको, सबका खैर मकदम।
शुक्रिया।
और आप सबसे मैं बातचीत शुरू करता हूँ। एक तो मेरी जो जानकारी है उस जानकारी के अनुसार कि उन्नीस सौ चौवन में waqf बोर्ड बना और जो सार्वजनिक उपयोग के मुसलमानों की संपत्ति है उसकी रक्षा और ज़रूरतमंदों की मदद करने के लिए उसमें प्रावधान किए गए। आप लोग बेहतर बताएंगे। मौलाना साहब, आप ही से मैं आरंभ करता हूँ कि ये waqf बोर्ड है क्या?
मुल्क आज़ाद जब हुआ हिंदुस्तान तो उन्नीस सौ चौवन में बाज़ाब्ता तौर पर, चूँकि बहुत सारी ज़मीनें वक्फ़ थी और मुग़ल के ज़माने में बादशाहों ने, राजाओं ने और दूसरे लोगों ने ज़मीन वक्फ़ किया था
जी। हम्म। हम्म।
और ज़मीन वक्फ़ इसलिए किया जाता है ताकि उस वक्फ़ की ज़मीन में रफ़ाई काम भी हो, मस्जिद है, कब्रिस्तान है, मदरसा है, ईदगाह है। उसके अलावा रफ़ाई कामों के लिए, आम लोगों की भलाई के लिए, गरीबों के लिए, मिस्कीनों के लिए रफ़ाई काम अंजाम दिए जाएं। तो उन्नीस सौ चौवन में बाज़ाब्ते से क़याम अमल में आया। उसके बाद उन्नीस सौ पंचानवे में बाज़ाब्ता तौर पे वो वक्फ़ एक्ट कमेटी बनी और इस, उसके कवानीन बने, उसूल ज़ाब्ते भी बने।
उसके बाद 2010 में और फिर 2013 में 2013 में बहुत सारी चीज़ें उसमें कमी थी जिसको पूरी की गई और तशफ़ी बख्श जो उसूल ज़ाब्ते थे उसमें जमा किया गया। उसी के देख रेख के लिए और इंतज़ाम इंतज़ाम इंसराम के लिए ये waqf बोर्ड बनता है। और जो waqf बोर्ड बनता है वो सरकार के मातहत होता है, सरकार के अंडर में होता है। बल्कि जितने भी waqf बोर्ड अभी पूरे हिंदुस्तान में हैं वो सब सरकार के अंडर में है और सरकार ही उसके मेंबरों को मुंतखब करती है और चेयरमैन में मुंतखब करती है, उसका इंतखाब सरकार करती है। तो अब यह है कि हमारे यहाँ इस्लामी शरीयत के रूप में जो ज़मीन वक्फ़ की जाती है तो वक्फ़ करने वाला सवाब उसको मिलता है और मकसद भी यही होता है ताकि उसका सवाब जारी रहे। तो वक्फ़ जो ज़मीन होती है, जो जायदाद होती है, उसका मसरफ़ सही हो, उसका इस्तेमाल सही हो और जिस मकसद के लिए वक्फ़ की गई है, अगर मस्जिद के लिए तो नमाज़ पढ़ी जाए, कब्रिस्तान में मुर्दे दफन किए जाते हैं, स्कूल है, उसके अलावा बहुत सारे रफ़ाई हॉस्पिटल वगैरह रफ़ाई काम के लिए, जैसे आपके हैदराबाद वगैरह में बहुत सारे हॉस्पिटल वगैरह भी हैं, तो देख रेख की निगरानी के लिए waqf बोर्ड बनता है। और मकसद यही होता है कि waqf बोर्ड उसकी देख रेख करे, उसकी देखभाल करे और जितने भी waqf बोर्ड हैं हिंदुस्तान में वो सरकार के मातहत हैं, वही कमेटी बनाती है।
कमाल खान साहब, आप चूँकि सबसे लंबे समय तक और कई दफ़ा 24 साल में आयोग के अध्यक्ष रहे हुए हैं, आप थोड़ा इस पर प्रकाश डालिए कि आप जब थे, मौलाना साहब ने एक बहुत ज़रूरी बात की, waqf बोर्ड बनाया सरकार ने, सरकार ही मेंबरान की नियुक्ति करती है और सरकार ही संशोधन करती है, राइट तो है उसको संशोधन करने का।
जी जी।
ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी कि संशोधन का मामला आया और आप जब थे तो आपने क्या पाया, क्या थे? झारखंड को फोकस करके हम थोड़ा सा ज़्यादा बात करना चाहते हैं, संदर्भ में आप देश के किसी दूसरे waqf बोर्ड को भी शामिल कर सकते
नहीं, ऐसा है कि एक्ट भारत सरकार के जो केंद्रीय मरकजी waqf बोर्ड है वहीं आपका सरकार ही बनाती है, और सूबों में जहाँ तक कि राज्यों में है उसको waqf बोर्ड फॉलो करती है। और ये नियम कानून राज्य नहीं बनाने का अधिकार नहीं है, ये केंद्र का ही अधिकार है।
हैं। हम्म, हम्म,
तो कौन सी चीज़ है, देखिए समय समय पर अब देखें, उस समय डॉक्टर बाबा राम बाबा राव भीमराव अंबेडकर जी संविधान बनाए, उन्होंने लिखा, ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन भी थे, जाना जाते हैं।
हम्म,
हालांकि संविधान के अध्यक्ष तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी थे, लेकिन लिखे इसलिए डॉक्टर बाबा भीमराव अंबेडकर को ज़्यादा लोग जानते हैं और बनाए।
हम्म। हम्म।
लेकिन आज एक ठो एक सौ अट्ठाईस लगभग उसके संशोधन हो गए।
हम्म।
तो जहाँ तक है कि देखिए, हम भारत सरकार कुछ आपका मशवरा वगैरह करके पूरे हिंदुस्तान में लोकसभा में वो आपका बिल को पेश की। अब जहाँ कहीं त्रुटि है तो उस त्रुटि को मान लिया कि लगे कि मुसलमानों के हित में नहीं, चूँकि waqf बोर्ड का जो संशोधन या तब्दील वगैरह की जा सकती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सूबों में waqf बोर्ड से जो वक्फ की संपत्ति है उसको फ़ायदा हो, मुसलमानों के बह, बहबूदी और तरक्की के लिए भी वहाँ से काम, चूँकि प्रस्ताव अगर बनाकर <clears throat> राज्य बोर्ड अगर केंद्र को भेजती है तो वहाँ से किस चीज़ों पर है, तो भारत सरकार waqf बोर्ड के ज़रिया यहाँ सूबों में भी आता है पैसा विकास के लिए, बहबूदी और तरक्की के लिए। अब जहाँ तक है कि वो पेश किया गया, अब आपका सूट नहीं किया गया, वहाँ लोकसभा में हंगामा हुआ, जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को दिया गया है। अब पक्ष और विपक्ष के सारे वहाँ सदस्य हैं, वो आपका कहाँ त्रुटि है, कहाँ ठीक नहीं है, कहाँ है ठीक है, वहाँ पर आपका।
नहीं नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मेरा सवाल है झारखंड के संदर्भ में आप बताएं कि waqf बोर्ड जो यहाँ जी हम्म।
मैं आ रहा हूँ उसी को, जी जी, तो मैं आ रहा हूँ।
हम्म।
तो झारखंड में देखिए आपका बोर्ड पाँच साल से नहीं है,
हम्म।
waqf बोर्ड झारखंड में नहीं है, हज कमेटी झारखंड में नहीं है, एकेडमी काउंसिल झारखंड में नहीं है।
हम्म। हम्म।
हम लोगों ने हंगामा वगैरह थोड़ा किया तो अल्पसंख्यक आयोग आपका बनाया गया, लेकिन अब देखें कि न रहने से बोर्ड एकदम ठप है।
हम्म।
अब कोरोना वायरस के समय ही सरकार आपका तब्दील हो गई। जब माननीय वज़ीर आला जनाब रघुवर दास जी थे तो उस समय बोर्ड था, उसके पहले भी बोर्ड था, लेकिन ये पाँच साल के अरसे में जना
हम्म। हम्म। नहीं, वो बोर्ड देखिए, आप इल्ज़ामात पर हम नहीं जाएंगे, हम ये कह रहे हैं कि बोर्ड फंक्शन कर रहा था क्या उस समय? जो बोर्ड था उस समय जरूरतमंदों की मदद के लिए जो वक्फ की संपत्ति है उसका इस्तेमाल हुआ क्या, ये हम कह रहे हैं।
जी हाँ हाँ, वो आपका बोर्ड रहती है और आपका समय समय पर दो महीना डेढ़ महीना पर जो भी सीईओ के पास या चेयरमैन रहेंगे तो चेयरमैन के पास आपका जो भी एजेंडा आता है तो बोर्ड ही पास करने का अख्तियार है, सीईओ को नहीं है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म
सीईओ आपका रूटीन काम कर सकते हैं, लेकिन पाँच साल सीईओ के भरोसे है, वो आ रहे हैं कोई नहीं, कहाँ मिल्कियत से आपका शेष आ रहा है कि नहीं।
हम्म। अरे भाई सीओ ज़्यादा काबिल होंगे तो सीओ को रखा गया है। सरकार ने इसलिए यही सोच के रखा होगा।
नहीं नहीं नहीं, सीईओ सीईओ को अधिकार नहीं है।
नहीं नहीं, वो एक पार्ट
हाँ।
कोई भी हित का काम करने के लिए सीईओ को इख्तियार नहीं है।
बोर्ड होना मस्ट है। हम्म
वो सिर्फ अपना रूटीन वर्क करेंगे, आएंगे।
हम्म
उनके बस में तो भी बात तो है नहीं, बस में तो एक सरकार को करनी है।
हम्म हम्म।
हम लोग तो समय समय पर विपक्ष के रह, नाते रहने के बाद हम लोगों ने मांग भी किया गया, तो हम लोग के मांग को इस कान से सरकार सुन रही है और उस कान से, जबकि मुसलमानों का मैं कह सकता हूँ कि मुसलमान एक मुश्त वोट के नज़रिए से भी अगर देखें तो ये आपका जेएमएम और कांग्रेस के लोग लेते हैं, लेकिन जब काम करने की नौबत आती है तो उस वक्त काम मुसलमानों के हित में वो ना करते हैं। वो तो
अरे भाई आपका waqf बोर्ड कौन बनाया?
के कौन?
कानून कौन बनाया? जवाहरलाल नेहरू बनाए।
हाँ,
उन्नीस सौ पंचानवे में आप थे क्या? उन्नीस सौ पंचानवे में कौन संशोधन किया? आप सीधे पार्टियों के इल्ज़ाम पर मत आइए। कानून तो वो बनाया ना भाई आपके हित के लिए, तो आप सीधे उसको नकार दे रहे हैं। तो नकारना अब आप
इन्हीं पाँच साल के अरसे में, अरसे में कि आखिर हज कमेटी अब देखे, हज, हज नहीं, हज कमेटी के लिए आपका देखिए पॉइंट चेयरमैन न रहने की वजह से जब हज हाउस इतना बढ़िया बना हुआ है, केंद्र सरकार या केंद्रीय हज कमेटी को कहना चाहिए था, बेकार नहीं।
ये पाँच साल का अलग है। हाँ हाँ। क्यों नहीं फ़ंक्शन कर रहा? हम आ रहे हैं फिर आपकी तरफ़ आ रहे हैं। हाँ हाँ। अरे आप जब थे रघुवर दास के पीरियड में तो आपने क्या किया? अभी उस समय जब बन गया था तो आपने क्या इस्तेमाल किया?
क्या हम हमने किया, यहाँ से हाजी लोग जहाज से जाते थे,
हज क्या? हाजी लोगों के अलावा क्या इस्तेमाल हुआ? तो आज भी उसका इस्तेमाल वही होता हाजी लोग के लिए।
नहीं तो हाजी लोग यहाँ से नहीं जा रहे ना,
हाँ। अच्छा आप फ़्लाइट की बात कर रहे हैं।
फ्लाइट आपका कलकत्ता से जा रहे हैं हाजी लोग, कितना आखिर हज हाउस बनाने से फायदा क्या हुआ?
अच्छा हाँ। फ़ायदा क्या हुआ?
कोई फायदा नहीं है।
हाँ, जब हाजी ही नहीं जा रहे हैं यहाँ से तो।
ये तो हज जो बुनियादी मसला है उसको तो कम से कम ये राज्य सरकार को कर देना चाहिए था।
हाँ। अच्छा थोड़ा अख्तर हुसैन साहब को सुनिए अख्तर साहब।
अब आपका यहाँ पर कोई बोर्डे नहीं है तो क्या
जेब जेब
अच्छा सु,
काम हो रहा क्या नहीं है,
अख्तर
अच्छा सुनिए ना।
राजस्व आ रहा कि नहीं आ रहा है।
एक पत्रकार को भी सुनिए ना एक पत्रकार को सुनिए।
जी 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 जी।
बोलिए अख्तर हुसैन साहब।
नहीं, सबसे पहली बात तो ये है कि हम लोग जो आज बैठे हुए हैं waqf बोर्ड पे बात करने के लिए, तो इसका बहाना या ज़रिया जो कहिए ये बना है कि भाई पार्लियामेंट में एक प्रस्ताव आया है कि इसको चेंज किया जाए, संशोधन, waqf बोर्ड संशोधन बिल इसका नाम रखा गया है।
हम्म। जी। संशोधन आया हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
तो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी अचानक से? कहीं से ये भी आवाज़ आ रही है कि भाई सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस बिल को लाने के पहले सर्वे किया है, तो मेरी व्यक्तिगत जानकारी में ऐसा कोई सर्वे, ऐसा कोई ओपिनियन कलेक्शन नहीं हुआ है, तो ये ज़रूरत क्यों पड़ गई?
हम्म। हम्म। नहीं, वो जो जरूरत आन पड़ी है, जो सरकार पार्लियामेंट में कह रही है, उसके मुताबिक waqf बोर्ड की जो जिम्मेदारियाँ हैं, उन जिम्मेदारियों का पालन waqf बोर्ड नहीं कर रहा था।
हाँ, वो क्यों? हाँ, और भी
मैं, मैं आ रहा हूँ, आप, आप ही से सवाल कर रहा हूँ, जवाब आपको देना है, मुझे जवाब नहीं देना है।
जी।
तो वो मूल है जिस मूल के चलते वहाँ पर ये संशोधन लाया गया। संशोधन के ढेर सारे कारण हैं, वो कहिएगा तो पार्लियामेंट में जो हुआ है वो भी हम आपको बता देंगे।
बहुत अच्छी अच्छी बातें हैं।
हम आपसे, हम आपसे ये जानना चाहते हैं, वहाँ वाद विवाद हुआ तो जेपीसी को चला गया, पार्लियामेंट्री कमेटी अब उसको जो कर, करना हो करेगी।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
हम आपसे ये जानना चाह रहे हैं कि झारखंड को फोकस में रख करके आप ये बताइए कि यहाँ waqf बोर्ड के नहीं होने होने का क्या मतलब है, तब सेंटर को उसमें शामिल कर सकते हैं, इसलिए कि हमारा फोकस झारखंड है।
नहीं, देखिए, यहाँ पर अगर झारखंड की बात करें तो मुसलमानों की आबादी यहाँ पर गिने चुने शहरों में ज़्यादा है, जहाँ पर waqf बोर्ड की ज़्यादा प्रॉपर्टी है।
हाँ। हम्म। हम्म।
जैसे रांची को टॉप पर रख लीजिए, जमशेदपुर को रख लीजिए, गिरिडीह में मुसलमानों की बहुत बड़ी आबादी है, लेकिन वहाँ पर वक्फ की संपत्ति वैसी नहीं है।
हम्म। हम्म।
आपको हजारीबाग में है।
हम्म।
हम्म, तो अब आपका ये जो कहना है कि झारखंड के संदर्भ में, तो ये जो बिल लाया गया है सर, ये सिर्फ झारखंड को नज़र में रख के तो नहीं लाया गया है इसका।
हम्म। हमारी बहस फोकस्ड है, आप बिल पर चर्चा करिए, हमारी बहस जो फोकस्ड है उस पर करिए।
हाँ हाँ हाँ, ठीक है, आ, मैं झारखंड पे ही फोकस करता हूँ कि भाई सरकार ने कहा है कि waqf बोर्ड एक सेंट्रल एक बॉडी है इसकी, और बाकी राज्यों में इसकी अलग अलग सब्सिडरी बॉडी है, तो वो है जो फंक्शन में है।
हाँ हाँ हाँ। केंद्रीय परिषद है सेंटर, हाँ हाँ हाँ।
सरकार का यह तर्क है इसके पीछे कि जो राज्य सरकार, राज्यों में जो waqf बोर्ड की जो बॉडी है, कमेटी है, वो ठीक से नहीं काम कर रही है, हम इसको और ज़्यादा पावर देंगे और इसके अधिकार क्षेत्र को और बढ़ाएंगे और इसके काम जो हैं वो इसको हम और इतना ताकतवर बनाएंगे कि इनके काम करने का दायरा बढ़े, सरकार ये कह रही है।
हाँ। हम्म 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 हम्म।
लेकिन इसके लिए अब फिर वहीं पर बात आ जाती है कि भाई इसके लिए बिल लाने की क्या ज़रूरत है, कानून को बदलने की क्या ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए जो बात हो रही है, जिसकी वजह से हम लोग बैठे हुए हैं झारखंड के संदर्भ में ही,
अभी कमाल खान ने कहा ना, आपके सामने कमाल खान ने कहा कि संविधान में 102 से ज्यादा संशोधन इसलिए हुए, इसलिए हुए कि वो लगा
नहीं नहीं waqf बोर्ड में नहीं ना हुए, waqf बोर्ड बना उन्नीस सौ बावन में, एक बार हुआ,
waqf बोर्ड भी तो संशोधन हुआ ना उन्नीस सौ पंचानवे में।
तेरह में भी हुआ है।
एक बार हुआ, नहीं एक बार,
नहीं नहीं, तेरह में भी हुआ है।
दो बार हुआ है।
दो बार, चलिए दो बार हुआ।
दो है।
हाँ भाई, तो संशोधन एक के बार में 102 नहीं ना हुआ संविधान में, 75 साल में 102 संशोधन हुए।
हाँ देखिए
आप मूल मुद्दे पर आइए कि आपको परेशानी क्या है, जो संशोधन बिल आया है।
आप देखिए, हाँ परेशानी परेशानी देखिए क्या है, सरकार बोल तो रही है कि इसको हम और एम्पावर्ड करेंगे, इनके अधिकारों का जरिया और बढ़ाएंगे, इनकी गवर्निंग बॉडी को और ज़्यादा पावर देंगे, अधिकार देंगे, लेकिन इसमें शायद आपको मालूम भी होगा कि इसके जो वर्किंग कमेटी के जो मेंबर होंगे, जो डिसीजन मेकिंग मेंबर्स होंगे, तो उनमें दो बदलाव किए जाएंगे।
हाँ हाँ हम्म, हाँ हाँ हाँ।
और मेरी समझ से ये जो दो बदलाव है इसको शक के नज़रिए से देखा जा रहा है। एक तो है कि ये waqf बोर्ड का मतलब है, वक्फ का मतलब है डोनेट करना, किसी को दे देना, मतलब समाज के काम के लिए, धार्मिक काम के लिए। तो ये प्रॉपर्टी किसी की जातिगत नहीं है, ये दे दिया गया एक बॉडी को।
नहीं, सरकार कह रही है कि बोर्ड में जो लोग थे उन लोगों ने बहुत अन्याय किए, सिर्फ अपने करोड़पति बने, लखपति बने, लेकिन जरूरतमंदों को मदद नहीं की, इसलिए हमको संशोधन की जरूरत लगती है, इसलिए हम संशोधन बिल लेकर के आए हैं।
एक, एक मिनट सर बोलने दीजिए। अब ये सरकार को पहले ये एस्टैब्लिश करना चाहिए कि भाई कहाँ धांधली हुई है। अब जो बातें कही जा रही हैं कि तमिलनाडु में एक गांव ही है जिस पर waqf बोर्ड कह रहा है, दावा कर रहा है कि ये मेरा है, ईदगाह है बेंगलुरु का, सूरत का, कई पूरी लिस्ट है उसकी।
नहीं, कई कई उन्होंने उदाहरण दिए हैं, कई एग्जाम्पल उन लोगों ने दिए हैं। अब एग्जाम्पल गलत, कमाल खान साहब अभी हैं, कमाल खान साहब ने जो कहा, ठीक है ना, उसको भी आप रखिए केंद्र में।
मैं दूसरी जगह पे बात,
उनके सवाल भी बहुत सारे आए कि हाँ ऐसा है, उन्होंने स्वीकारा भी नहीं है।
हाँ
एक तो केंद्रीय परिषद है, waqf बोर्ड की केंद्रीय परिषद है जो सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है, स्टेट गवर्नमेंट बनाती है।
हाँ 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 वो है सेंट्रल गवर्नमेंट बना, और फिर राज्यों में है, और फिर राज्यों में, हाँ।
हम्म, हाँ, राज्यों में जो तो स्टेट बनाती है ना भाई, स्टेट नहीं बनाएगी तो उसके लिए सेंटर थोड़ी जिम्मेवार है, और उसके लिए जब फंक्शन रुक जाएगा और संशोधन करेगी सेंट्रल, तो आप कहिए कि नहीं इसमें क्यों संशोधन कर रहे हैं। इस पर आइए, मूल फोकस करिए, आपको आपत्ति क्या है।
नहीं, आपत्ति इसमें है कि ये जो अगर अब आप बिल जो है सर वो सिर्फ झारखंड को फोकस में रख के नहीं है, मैं फिर से बोल रहा हूँ।
मैं फिर से बोल रहा हूँ कि मैं ये बात कह ही नहीं रहा हूँ कि झारखंड को फोकस रख करके, वो तो सेंट्रल बिल है ना भाई, सेंटर बनाएगा जिसके कि पूरा देश का waqf बोर्ड उस पर चलेगा।
हम्म हाँ
हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि स्टेट का waqf बोर्ड जो है वो स्टेट गवर्नमेंट बनाती है और केंद्रीय परिषद सेंट्रल गवर्नमेंट बनाती है।
हम्म
सारे waqf बोर्ड केंद्रीय परिषद का अधीन रहते हैं। क्या कमाल साहब, यही है ना?
नहीं तो इसमें लोगों को तकलीफ या शिकायत ये हो रही है मेरी समझ से कि।
हाँ हाँ हाँ।
जोड़े गए हैं। तो एक क्लाउज में यह है कि इसमें महिलाओं को भी गवर्निंग बॉडी में रखा जाएगा।
हाँ। हम्म।
और दूसरा ये है कि अभी तक जो सिर्फ मुस्लिम होते थे waqf बोर्ड के सदस्य, उसमें गैर मुस्लिम भी होंगे, किसी भी कास्ट से आएंगे।
हम्म।
तो अभी एक माहौल ऐसा भी है, बहुत उधर नहीं जाना चाहिए, कि सरकार कुछ भी कहती है तो लोगों को शक होने लगता है। अब जैसे तीन तलाक वाला जो विधेयक पास हुआ, ये अच्छी चीज़ है। बीइंग ए मुस्लिम मैं कहता हूँ कि ये बड़ी अच्छी चीज़ है कि भाई ये क्या मतलब हुआ कि आप तीन बार तलाक तलाक बोल दिए और वो कहाँ सड़क पर आ गई, वो उसका भी कोई, उसकी कोई औकात, कोई हैसियत है कि नहीं। तो ये बहुत ही अच्छा काम हुआ, लेकिन शुरू में ये लग रहा था कि पता नहीं सरकार क्या करेगी। इसी तरह का माहौल अभी है, चाहे वो अब झारखंड में देखिए या इसको नेशनल लेवल पे देखिए।
आपके शक करने से सरकारें काम करना
देखिए,
हाँ, और
बंद नहीं कर देंगी। हाँ हाँ।
थोड़ा मैं इसमें और ऐड कर दे रहा हूँ। एक्चुअल ये कानून उन्नीस सौ चौवन में बना।
ठीक।
हम्म,
दूसरा जो सबसे अमूलचूल परिवर्तन हुआ वो हुआ के रहमान खान साहब के समय में, जो केंद्रीय अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री थे, और उन्होंने वक्फ पर काफ़ी काम भी किया 2013 में। तो उसमें इस तरह का संशोधन हुआ।
नहीं, वो तीसरा था।
हाँ, वो वो दूसरा था, वो दूसरा था।
तीस, तीसरा था हाँ।
तीसरा ये है, पंचानवे में पहला था संशोधन
नहीं नहीं उन्नीस सौ पंचानवे में दूसरा था। हाँ अच्छा हाँ ठीक है ठीक है हाँ।
हाँ,
पीवी नरसिम्हा राव के समय
ठीक
पंचानवे में पहला
में।
ठीक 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 है।
था।
दूसरा संशोधन आमूलचूल संशोधन जो हुआ वो के रहमान खान साहब की वजह से हुआ, जिसमें ये अख्तियार हो गया कि waqf बोर्ड की कोई अगर प्रॉपर्टी छीनता है तो waqf बोर्ड जो है उसमें इस तरह से लगाम लगा करके सुधारेगा कि उस पर फौरी तौर पर कानूनी कार्रवाई अमल आ जाएगी। ये हुआ था 2013 में। उस संशोधन के बाद आगे की चीज़ों को और आगे समेट के काम करना चाहिए। आप क्या लेकर के आए, जो समाज में चर्चा का विषय है या जो आप बता रहे हैं waqf बोर्ड संशोधन, दरअसल वो नाम नहीं है, नाम है United the United Waqf Act Management Empowerment Empowerment Efficiency and Development Act उन्नीस सौ पंचानवे, यानी उम्मीद के नाम से। क्या उम्मीद समाज को दे रहे हैं? समाज तो आपको ये नहीं बोला था कि हमारे waqf बोर्ड को जो है आप अधिग्रहण करिए, या ये तो नहीं बोला था मुस्लिम समाज के लोग कि मेरे जितने भी प्रॉपर्टी है उसको खुद सरकार आप कब्जा करिए और उस पर से आप बोलिए कि नहीं ये हमारा है, आप इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकते। waqfproperty जो है वो दरअसल अंग्रेज़ों का दान दिया हुआ नहीं है, मुग़लों का दान दिया हुआ नहीं है, ना सरकारों का दान दिया हुआ है। दान दिया हुआ है इसी समाज के जो लोग मुस्लिम समाज में संपन्न थे, सक्षम थे, उन लोगों ने दान दिया। कुछ उसमें जो डिवीज़न जो हुआ इंडिया पाकिस्तान का, उसमें जो लोग गए तो वो भी इसी में शामिल होकर के, और इन्हीं लोगों ने सरकार को कहा कि आप मेरे संरक्षण के लिए इन सब चीज़ों का अंजाम दीजिए। तो उन चीज़ों पर जब हम आए तब उसमें देख रहे हैं कि यहाँ तो उल्टा कहानी चल रहा है।
हेलो,
क्या कहानी चल रहा है कि जो इंडिविजुअल जितना ज़्यादा कब्जा नहीं है उससे कई गुना ज़्यादा, उससे कई गुना ज़्यादा सरकार कब्जा करके रखी हुई है, चाहे वो देश का कोई भी सूबा हो, सरकार ही खुद कब्जा करके रखी हुई है, जिसमें एक सौ तेईस, एक सौ तेईस सिर्फ दिल्ली में केंद्र ने जो है कब्जा कर रखा है वक्फ की संपत्तियों पर, जो आज भी चल रहा है।
अभी डिबेट में बैठे हैं, बाद में बात कर।
और उसी में आपका अंबानी जी का वो अपार्टमेंट भी है, क्या तो नाम है वो, तो वो सब है। इसके साथ साथ आप सबसे ज़्यादा जो विवाद है इन सबों के अलावा, जैसे इसका विवाद का निपटारा वक्फ ट्राइब्यूनल के ज़रिए से होना है। अब ट्राइब्यूनल के बाद जो ज़्यादा केसेस हैं वो एएसआई में है, एस्ट्रो आपका आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, वहाँ उन जो मकबरे का संरक्षण करना या दरगाहों का संरक्षण करना, उसके नाम पर एएसआई ने संरक्षण की देखरेख के लिए ले रखा है। और वो एक्चुअल में वो भी एक तरह से अधिग्रहण की कहानी में है। अब दो पहलू हैं, वक्फ की जो प्रॉपर्टी है, जो संपत्ति है, उसका क्या काम करना था? करना था कि जो मुस्लिम समाज के बैकवर्ड कम्युनिटी से हैं, जिनकी आर्थिक स्थिति जर्जर है, उसको अपलिफ्टमेंट करने के लिए था। लेकिन यहाँ देखने को मिलता है कि उस तरह की स्थिति का डेवलपमेंट नहीं हुआ है, पहला चीज़। दूसरा चीज़ ये है कि ये
हाँ, एक मिनट सिर्फ हम प्लस कर दे रहे हैं आपके वो सवाल में। सरकार भी यही कह रही है, चूँकि आपने उसका उपयोग उन ज़रूरतमंदों के लिए नहीं किया तो हम आपको कंपेल करने के लिए इस तरह का संशोधन ला रहे हैं जिससे कि ज़रूरतमंदों की मदद करने की आपकी मजबूरी हो जाए। आगे बढ़िए।
ये बात ठीक है, लेकिन सवाल यहाँ ये आ जाता है कि अभी तक जो माइनॉरिटी के 10 सालों में आपका जो रवैया था, जो रोल था, उसमें ये सब जो है शक और शुबा के तौर पर आ रहा है। क्या क्या शक शुबा? पहला कि मुस्लिम समाज का कोई आंदोलन नहीं था वक्फ के संपत्ति को लेकर के, कोई आंदोलन नहीं, बल्कि यूँ कहें कि वो अपने हक अधिकार का भी आंदोलन बहुत सीमित कर दिया। आज भी मेजोरिटी के लोग हमारी आवाज़ को ही आवाज़ बनते हैं, चाहे पॉलिटिकल पार्टी से हो या सड़क पर हो।
नहीं नहीं, आप अगर ये कह रहे हैं कि आपको अगर कोरोना हुआ है तो हम आपका इलाज नहीं कराएं जब तक आप कहें नहीं कि आपको कोरोना हुआ है, हमारा इलाज होना चाहिए।
पहला। हम्म। नहीं, अब सवाल ये है कि मुझे कोरोना हुआ है कि नहीं हुआ, ये तो मैं पहले जानूंगा ना।
नहीं जानेंगे ना। बहुत सारी बीमारियां हैं जिनके बारे में आप नहीं जानते, वो सिर्फ एक्सपर्ट जानता है।
आप बहुत बार अस्पताल जाते हैं तो अस्पताल में सिर्फ अपनी तकलीफ बताते हैं कि हमको क्या हो रहा है, डॉक्टर बताता है कि दरअसल में बीमारी का नाम क्या है और उस बीमारी के हिसाब से आपका ट्रीटमेंट करता है।
हम्म। हम्म।
बहुत बार होता है कि आपको लगा कि हमको हमारा हार्ट अटैक आने वाला है, जबकि गैस के चलते प्रॉब्लम हो रहा है, तो वहाँ जाने पर डॉक्टर कहता है कि नहीं गैस का प्रॉब्लम है, इसका इलाज करेंगे और ऐसे ऐसे इलाज होगा, इसमें ठीक हो जाए, चिंता करने की कोई बात नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम ये कह रहे हैं कि शक की नज़र से कि हमारे सामने पानी भी आ रहा है तो उसको हम छानेंगे और छान करके फिर खोलाएंगे, खोला करके पिएंगे, जबकि हम बोतल का पानी खरीद के पी ले रहे हैं। तो अगर आपके हित में है तब भी शक के नज़रिए से देखना जरूरी है क्या पहले कि यह काम हमारे हित में हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जो आपने कहा वही बात मैं दोहरा रहा हूं कि ज़रूरतमंदों की मदद नहीं की गई जितने पैमाने पर की जानी चाहिए थी। अब एक मामला है कि आपके पास आठ लाख एकड़ से ज़्यादा ज़मीन है और पार्लियामेंट में सरकार कह रही है, लोगों का निगाह जा रहा है कि भाई क्या कर रहे हैं आप उस ज़मीन का, तब आपके यहाँ लोग इतने बैकवर्ड क्यों हैं?
हम्म। हम्म।
नहीं,
सही बात है। देखिए, अब ये जो बात बोल रहे हैं, एक्चुअल में मुझे कोरोना नहीं हुआ है, सर्दी खांसी की बीमारी है, दवा देकर के हल किया जा सकता है, हो सकता है।
हाँ, सर्दी खांसी सिम्टम है ना उसका।
हमारे पूरे इलाज का डायग्नोसिस और दवा, उसका नाम है राजेंद्र सच्चर के द्वारा गठित कमेटी जो 2005 में बनाई गई, जस्टिस राजेंद्र सच्चर के द्वारा। उसमें पूरे चीज़ों का बात बता दिया गया। उसके इलाज के लिए एक्शन टोकन प्रोग्राम लिया गया आपका एक और कमेटी बना करके। उसमें यह बताया गया कि इनको रिजर्वेशन की ज़रूरत है, इनको waqf बोर्ड के ज़रिए से जो उनकी संपत्ति है उसमें अपलिफ्टमेंट करने का, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट का हो या बाकी और जो सवालात उसको हल करने का ज़रूरत है। अभी हो क्या गया है कि जितने भी माइनॉरिटी से रिलेटेड बोर्ड है या कमीशन है, कमीशन ज़्यादा पावरफुल होता है बनिस्बत बोर्ड के, तो उस सूरत में हम लोग ये देखते हैं कि उस सूरत में हम ये देखते हैं कि ये सारा का सारा पॉलिटिकल पोस्ट हो चुका है, वो उसके लिए नहीं है।
हाँ, आप आप आपके पास आ रहे हैं।
अब जैसे वक्फ की बात कर रहे हैं तो वक्फ में कैसे लोगों को रहना चाहिए, वैसे लोगों को भी रहना चाहिए जो ऑलरेडी वक्फ का रेवेन्यू जनरेट करने में मदद करते हैं, जो waqf बोर्ड के संपत्ति के अधीन है।
आ, अब मुझे लगता है कि एकेडमिक आप कह रहे हैं, ऐसा होता नहीं है, इसलिए कि जो पॉलिटिशियंस वहाँ पर सरकार में बैठे होते हैं वो तय करते हैं कि इसके लायक कौन होगा, हो या नहीं हो वो अलग बात है, ठीक है ना।
ये चीज़ हो गया। हम्म।
जैसे कमाल खान हमारे पास बैठे हुए हैं, मौलाना साहब बैठे हुए हैं, मौलाना साहब जैक में थे, इनसे सवाल पूछे जाए, पूछे जाते होंगे, भाई आपने क्या किया जैक में, जैक में तो थे आप, आप तो अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष भी, ये सदस्य भी थे, आप अध्यक्ष से क्या किया? तो ये सवाल जेन्युइन है, उसमें पूछा जाना चाहिए। हम आते हैं फिर आपकी तरफ। आप कुछ कह रहे थे कमाल साहब।
देखिए, ऐसा है कि पावरफुल और बेपावरफुल का नहीं है, सबका आयोग क्या होता है और बोर्ड क्या होता है, निगम क्या होता है, उसका काम करने का बहुत अलग अलग तरीका है। चूँकि बोर्ड और निगम के पास पावर रहता है कि वो काफ़ी पैसा लेकर लोगों को रोज़गार से जोड़ने का भी काम आयोग नहीं कर सकता। आयोग का काम है अनुशंसा करना, जो काम नहीं हो रहा बुलाएंगे, आपको सुझाव देंगे कि उस पर फॉलो कीजिए, नहीं है तो सरकार को, लेकिन उस पचड़े में नहीं पड़ने का। देखिए, अभी जैसे बोले शक की निगाह, जबकि भारत भारत सरकार ने तीन तलाक हो या राम मंदिर का मसला हो, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया, भारत सरकार ने फैसला नहीं दिया।
हाँ।
तीन तलाक पर भी सुप्रीम कोर्ट ने, सर्वोच्च न्यायालय ने सिर्फ सज़ा का कहा था कि कानून बनाइए कि उसको क्या ये की जा सकती है, तो वो भारत सरकार की, लेकिन पूरा फैसला सब कुछ आपका कुरान शरीफ हदीस को अध्ययन करके ही आपका वो खुद सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है। और राम मंदिर का और बाबरी मस्जिद का जो मसला आपका चल रहा था उसको भी आपका निष्पादन करने के लिए कि उससे आपका ये किया जाए। लेकिन सवाल रहा कि वो नहीं है, वक्फ का मुसलमानों की मिल्कियत का है और मुसलमानों का है, लेकिन शक नहीं, सही मानों में। अब पाँच साल में झारखंड का ही लीजिए, कोई प्रस्ताव नहीं। हालांकि यहाँ से प्रस्ताव अगर बोर्ड बनी रहती, कोरोना वायरस हुआ उस समय, क्या गरीबी हमारे यहाँ ये है, जैसे नदीम साहब ने कहा कि सच्चर कमेटी आयोग करे, तो क्या सच्चर कमेटी आयोग ने क्या कहा था कि सबसे ज़्यादा अगर माली हालात में कमज़ोर हैं तो मुस्लिम समाज है, तालीम में सबसे बड़ा पीछे अगर कोई है दुनियावी ता, तालीम में तो मुसलमान है।
हम्म।
सच्चर कमेटी ने यही ना रिपोर्ट दिया है भारत सरकार को।
हम्म हम्म।
तो आज बोर्ड बनी रहती झारखंड में तो बोर्ड ही पास करके देती कि अमुक अमुक जिला में जो होता है मुतवल्ली होता है, माननीय मधुकर जी मुतवल्ली, और मुतवल्ली ही प्रस्ताव बनाते हैं और वो आपका स्टेट में भी आपका लिया जाता है सब जिलों के सर्वे करके। झारखंड में भी है, जमशेदपुर में है, धनबाद में है, गोड्डा में है, पाकुड़ में है, साहबगंज में, बहुत सा आपके जगहों पर जिलों में है और बहुत सा जगहों पर ये नहीं, लोहरदगा में है, ये बहुत सा। तो जो सक्षम मुसलमान हैं।
वो अपना दान वक्फ कर देते हैं। वक्फ का मतलब दान देना, वो आपका तो वही तो सरकार सरकार को इसमें सवा सात सात परसेंट शेष राजस्व जाता है वक्फ के सालाना जो आमदनी होती है। अब आपका देखिए अंजुमन प्लाजा में भाड़ा पर लगी हुई है, कलेक्ट अंजुमन आपका कहती है कि दो भाड़ा, अब भाड़ेदार आपका दबाव बनाए तब भाड़ा देंगे कि नहीं है। तो सवाल रहा कि यहाँ यहाँ भी हम हम जब चेयरमैन थे तो आपके दोस्त इबरार साहब आपका आए थे, इबरार साहब को बुलाए, सीईओ को बुलाए आपका waqf_board का, और महामंत्री थे मुख्तार साहब अभी जो अभी चेयरमैन हैं, वो बुलाए। तय हुआ कि देखिए हमसे डरता नहीं है लोग, waqf_board के सीईओ आपका दे ये नोटिस, तब आपका दुकानदार डरेंगे। और सही में आपका जब नोटिस waqf_board के द्वारा जरिया गया तो दुकानदारों में भय हुई। तो यही मेरा कहने का है कि देखिए मुसलमान समाज को हिंदुस्तान में देखिए यही काम दूसरा कांग्रेस की रहती ये है, लेकिन होता क्या है कि ये भाजपा ला रही है। जैसे ये
आप पॉलिटिकल बहुत हो जा रहे हैं।
नहीं,
नहीं नहीं भा, नहीं सुन लीजिए, भाजपा सरकार का
<laughs> प्लीज हाँ भाई
पॉलिटिकल
ये दबे जबान से इन्होंने कहा, जैसा ने दबे जबानों से इन्होंने कहा, इसलिए मैं कि बहुत अदब के साथ अर्ज करना चाहते हैं, हम पॉलिटिकल में नहीं जाना चाहते, लेकिन जब आपका चीज़ है तो मधुकर भैया बोलना तो पड़ेगा।
कुछ बताना
अब पाँच साल में किसकी जिम्मेदारी है, सरकार नहीं। अब आप ही ने कहा इतना बड़ा आफत आया था, तो बोर्ड बनी रहती और झारखंड में तो यहाँ के बोर्ड प्रस्ताव बनाकर केंद्र सरकार को भेजती waqf_board को कि हमारा यहाँ यहाँ ज़रूरत है, आपका गरीब है, यतीम है, उनको ज़रूरत है, बेसहारा हो गए हैं, नौकरी नहीं है, जो है आपका अन्य भारत सरकार दी, लेकिन ये सब चीज़ों के आखिर वक्फ की संपत्ति में सरकार के खजाने में भी पैसा आता है, सात परसेंट आपका मिल्कियत का, चाहे बाबा बहुत साहब का मजार शरीफ है झारखंड में, वो भी आपका waqf_board के में संलग्न है। तो इसलिए मैं बहुत अदब के साथ अर्ज करना चाहता हूँ कि झारखंड के दर मद्देनज़र रखते हुए तो ये ज़रूरी काम था कि झारखंड में सबसे पहले बोर्ड को बनना जरूरी था, waqf_board का जो तश्कील नहीं की गई है, बहुत खेद की बात है, तकलीफ है, और उसके लेकर और
चलिए, हाँ हाँ मिसबाही साहब बोलिए।
एक मिनट।
उसी को लेकर जी।
बोलने दीजिए उनको।
अभी जनाब कमाल खान साहब ने एक बात कही कि तरमीम तो पहले भी हुई है, संशोधन पहले भी किया गया है, लेकिन कभी कोई एतराज़ नहीं हुआ, इस बार क्यों हो रहा है?
अब देखिए 70-80 साल में 3 बार हुआ तो उसको बहुत ज़्यादा नहीं पकड़ा जाना चाहिए।
एक मिनट। तो अब असल एक बात समझनी ज़रूरी है, और वो ये है कि चूँकि बीजेपी जो गवर्नमेंट है तो उससे लोगों के, मुसलमानों के शकूक शुबहात थोड़े बढ़े हैं।
अब अंदाज़ा फरमाइए कि ये संशोधन बिल जो पेश किया गया है उसकी बहुत सारी चीज़ें अब बाहर आ रही हैं। मिसाल के तौर पे उसमें यह है कि अगर किसी मुसलमान ने, वो पहले ऐसा होता था कि मुसलमान हुए इस मुल्क में, गैर मुस्लिम तो मुसलमान हुए, तो अब उसमें संशोधन बिल में यह है कि वो पाँच साल मुसलमान रहना ज़रूरी है। मसलन कोई मुसलमान हुआ, एक साल के बाद कोई ज़मीन वक्फ़ कर दिया तो उसको माना नहीं जाएगा। एक बात तो ये, इसलिए मुसलमानों को शुबा हो रहा है। दूसरी बात यह है कि सरकार ये कह
नहीं, सुबह होने का कारण आप दे रहे हैं ना भाई कि आप इसका मतलब कन्वर्सन कराते हैं, इसलिए कन्वर्सन रोकने के लिए सरकार।
जी जरा नहीं नहीं, कन्वर्सन की बात नहीं है, ये पहले की बात है, ये पहले की बात है।
हाँ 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 नहीं नहीं, पाँच साल जो आप जोड़ रहे हैं उस पाँच साल की बात हम कर रहे हैं।
अब इधर नहीं, इधर हालात बनी हुए है, पहले की बात है।
हाँ,
खैर, दूसरी बात यह है कि उसमें संशोधन बिल में एक ये भी है कि इसके उन्होंने बताया गैर मुस्लिम भी होंगे। फिर ये है फिर ये है कि एक ख़ास बात मैं बता रहा हूँ आपको, तो उसमें यह है कि वो जितनी waqf बोर्ड कमेटी बनेगी, बोर्ड बनेगा, उसको सरकार बनाएगी और मेंबर चाहे किसी को बनाए, चाहे वो गैर मुस्लिम भी हो, मुसलमान ना हो, ये हुकूमत के इख्तियार में होगा।
हाँ, और लेडीज
ये बड़ी ख़तरनाक बात है। हुकूमत सरकार ये कहती है, जी सरकार बनाती थी, लेकिन नहीं नहीं, उसका कहना ये है कि मुसलमान अगर नहीं भी बनाएंगे तो किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए।
पहले कौन बनाता था? पहले कौन बनाता था? सरकारी बनाती थी, अब भी सरकारी बनाएगी।
ये गलत तरीका है।
नहीं नहीं, मुसलमान नहीं बना दे, एक एक एक, एक मिनट, जो बिल है उस बिल में ये है कि गैर मुस्लिम भी उसमें मेंबर होंगे, लिमिटेड संख्या होगी और महिलाएं भी महिलाएं भी होंगी।
सरकार बनाती थी होंगे। हाँ, दो दो रिफॉर्म है। हाँ, दो।
नहीं ठीक है,
हाँ,
तो आपको महिलाओं और दो गैर मुस्लिम से क्या आपत्ति क्या है?
नहीं कोई एतराज़ नहीं है।
हाँ।
बात एतराज़ इस पर है कि सरकार कमेटी बनाएगी चाहे जिसको चाहे।
सरकार ही बनाएगी ना जनाब।
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूँ ना, उसमें ये लिखा हुआ है।
आपको जैक में कौन लाया था?
नहीं नहीं नहीं, सरकार लाई है, सरकार लाई, सरकार बनाती है।
जैक के मेंबर आप कैसे बनाते हैं? सरकार लाई थी। आपको अल्पसंख्यक आयोग का मेंबर कौन बनाया था? सरकार लाई थी। इनको अध्यक्ष कौन बनाया था?
नहीं ठीक है, नहीं वो नहीं, उस पर मैं एतराज़ नहीं है, वो शायद आपको मालूम है कि नहीं।
सरकार बनाई थी। हाँ जी,
उसमें ये लिखा है कि अगर सरकार कमेटी बना देगी, अगर उसमें उसमें कोई मेंबर मुसलमान नहीं होगा तो किसी को एतराज़ का हक नहीं रहेगा। ये ख़तरनाक बात है, ऐसा है।
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा मैंने मैंने जो बिल देखा उसमें दो ही, देखिए उसमें दो है, एक तो महिला का है और दूसरे की क्या कमाल साहब,
नहीं नहीं, एक बात इसमें ये आ रही है सर, गैर हाँ,
हाँ
महिला का है कि महिला भी रहेगी और दो गैर मुस्लिम प्रतिनिधि होंगे।
जी,
इसमें एक तर्क ये दिया जा रहा है सर कि waqf बोर्ड की जो संपत्ति है तो ये सरकार ने हमको नहीं दिया है, है ना, ये लोगों ने दिया है,
जी ओके,
हम्म।
आपके जैसे हमारे लोगों ने दिया है। और जैसा अभी नदीम ने जैसा अभी कहा कि सिर्फ लोगों ने दिया है ऐसा भी नहीं है, मुगल के छोड़े हुए कुछ प्रॉपर्टी, जैसे कि आपका सूरत में है एक न्यूज आई थी, सूरत में एक सूरत नगर निगम का जो है वो पहले सराय हुआ करता था मुगलों के ज़माने में, तो वो कहा जाता है कि ये वक्फ की प्रॉपर्टी है और अभी सरकार ने उस पर कब्जा कर लिया है।
नहीं, कहा जाता है कि थी नहीं, देखिए दोनों आप जो कह रहे हैं हम आप ही की बात,
ए, एक मिनट, वो नहीं है, waqf_board के के नियंत्रण में वो बिल्डिंग नहीं है, वो जगह नहीं है।
तो ये कहिए ना।
तो ये तर्क दिया जा रहा है, जैसे आपने कहा ना कि भाई अगर इसमें दो गैर मुस्लिम ही आ जाते हैं, दस में दो या जो भी रेशियो हो, तो क्या तकलीफ है, यही है आपका सवाल। तो तकलीफ इसमें यहाँ पर ये है, इसके पीछे ये तर्क दिया जा रहा है कि ये प्रॉपर्टी आपने मुझे नहीं दी है, तो फिर आप फैसला करने वाले कौन होते हैं? कल होकर के जो डिस्प्यूट होगा या जो पहले से डिस्प्यूट चले आ रहे हैं, हम्म, अब तमिलनाडु का एक गांव ही उस पर जो है waqf_board का कब्जा है। waqf_board का कहना है कि ये जो है हमको डोनेट किया था जमींदार, तो नहीं नहीं नहीं, मैं
देखिए र्यूमर्स तो बहुत है, र्यूमर्स पर हम चर्चा नहीं करेंगे। हाँ, आप
देखिए मैं ठोस पर आ जा रहा हूँ।
र्यूमर्स में बात नहीं कर रहा हूं सर, मैं एकदम ऑथेंटिक।
फैक्ट, हाँ हाँ, तमिलनाडु के गांव पर कब्जा है आपका?
नहीं नहीं, वो कब्जा नहीं है, इसी की तो लड़ाई है। waqf_board का ये दावा है, नहीं है वहां पर, नहीं है वहां पर।
भाई आपका कब्जा है कि नहीं है? नहीं है। तो वो जो कह रहे हैं उसका काट करिए ना भैया, उसी काट तो हम भी कह रहे हैं।
हाँ, हाँ, तो वही वही तो आपने जो पूछा ना कि भाई क्या तकलीफ है आपको, अगर नन मुस्लिम अगर इसमें होते हैं तो ये होता है कि देखिए इसका
हाँ हाँ हाँ,
नहीं,
waqf_board का
देखिए ये ये ये
एक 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 दो
कंसेप्ट
हाँ,
खास बात बता दें।
ये था,
इनको जरा सुन ले, हम तर्क से भटकना नहीं चाहते हैं, इसलिए कि वर्ल्ड ए टू जेड जितने लोग हैं भारत की धरती पर, उनकी सारी संपत्ति में गवर्नमेंट जब चाहे तब हस्तक्षेप करती है।
ले सकती है, ले सकती है, हाँ ले, हाँ हाँ
तब जबकि संविधान यह कहता है, भारत का संविधान की संपत्ति पर आपका अधिकार है, इसीलिए आप उसके टेनेंट हैं, आप किराया देते हैं उसके बदले।
हाँ हाँ, किराएदार हैं आप, हाँ लीज पर लेते हैं, हाँ बहुत सारी चीजें।
बहुत बहुत सारी चीजें हैं, आप रसीद कटवाते हैं ना भाई, मालगुजारी देते हैं ना उसको।
हम्म, लेकिन देखिए अब waqf_board की जब उत्पत्ति हुई थी, जब ये बनाया गया था, तो इसके पीछे धारणा क्या बनी थी, इसका कॉन्सेप्ट ये
वो इफ्तिखार कुछ बोलना चाहते हैं,
देखिए थोड़ा सा
था कि भाई आप एक मुस्लिम समाज के लोग हैं, उनके धार्मिक या सामाजिक फायदे की जो चीजें हैं, हाँ हाँ हाँ, तो
मैंने आप किसी दूसरे को उसमें घुसने नहीं देना चाहते। ये आप राजेंद्र सच्चर की बात कर रहे हैं, आप जस्टिस सच्चर की बात कर रहे हैं, वो वो किए तो ठीक है, वो भी तो गैर मुस्लिम थे ना।
तो वो भी कहाँ लागू हुआ सर,
नहीं नहीं, वो गैर मुस्लिम थे ना जी, जो पूछ रहे हैं उसको बताइए ना, जो वो गैर
वो भी कहाँ लागू हुआ?
देखिए
मुस्लिम थे ना सच्चर, सच्चर गैर मुस्लिम थे।
हाँ ठीक है थे, तो वो पैरवी किए ना सर, वो डिसीजन मेकर नहीं हो गए ना, यहाँ तो
ए, एक मिनट एक मिनट है सर, मैं, मैं सुनिए मतलब
अच्छा सु, सुनिए,
डिसीजन मेकिंग
एक बार
दोनों
बॉडी की बात हो रही है।
मैं मैं ये कह रहा हूँ, मैं
दोनों को सुन लेते थोड़ा, एक एक मिनट मौलाना साहब, जैसे इफ्तिखार इफ्तिखार हाँ कर लीजिए, कर
नहीं नहीं, मेरी बात आप ये पूरी थोड़ी एक मिनट में लेता
देखिए
कर लें, हाँ
हूँ कि सच्चर साहब ने जो रिपोर्ट पेश की मुसलमानों को लेकर के, तो उनका रोल इतना ही था कि आप बताइए कि मुसलमान पुलाव और चिकन खा रहे हैं कि सत्तू और प्याज खा रहे हैं, उनका रोल वो डिसीजन मेकर नहीं थे। यहाँ डिसीजन मेकिंग की बात हो रही है कि waqf_board में वो भी लोग शामिल होंगे जिनका कोई लेना देना नहीं है इस सरकार पर।
चलिए इफ्तिखार साहब,
जेएनयू वगैरह का देखिए अभी क्या हाल हो रहा, Pune film and
देखिए Iftikhar उर्फ Nadeem,
Iftikhar साहब,
television institute का देख लीजिए कैसे कैसे लोग बैठ गए वहां।
हाँ देखिए पहला चीज़ ये है कि देश ने वक्फ से रिलेटेड कोई मामला उठाया नहीं, मामला उठाया सरकार ने। उसका पूरा जो संदर्भ है, लोगों का कहना है, हम लोग का भी ऑब्जर्वेशन है ही कि दरअसल इधर तीन महीना के अंदर में चुनाव होना है, चाहे वो चुनाव महाराष्ट्र का हो, हरियाणा का हो या झारखंड का हो।
और भी है, बातें बहुत हैं।
तो इस चुनाव में कुछ इस तरह का चीज़ देखने समझने को
नीचे करिए।
नीचे रख दी।
बताया जाता है कि शायद एक नफ़रत का जो है बीज बोने का फिर से कोशिश, क्योंकि पार्लियामेंट इलेक्शन में उस तरह का हुआ नहीं, पहला चीज़। दूसरा कि एक्चुअल में सरकार चाहे कॉमनल पार्टी की हो या सेकुलर पार्टी की हो, एक्चुअल में वक्फ का एजेंडा हमारी जो जो कम बेशतर जो लोग सेकुलर पार्टी कहते हैं, उसने भी हमें ध्यान नहीं दिया वक्फ के मामले पे। कैसे इस बात की तस्दीक कर रहा हूँ, हैदराबाद में दो एग्जाम्पल एक किताब में अब्दुल रहमान साहब का है कि 2004 का है आपका कांग्रेस का रेड्डी सरकार का, उसमें था कि 1600 एकड़ ज़मीन जो हजरत हुसैन शाह का था उसको कन्वर्ट कर दिया आपका अंबानी और अनगिनत कंपनियों को दिया गया। ये 1600 एकड़ ज़मीन की बात, उसकी बाकायदा जो कीमत थी वो बत्तीस हज़ार करोड़ की थी, लेकिन वो मुआवजा ख़त्म हुआ नहीं हुआ। ट्राइब्यूनल में ये गया, ट्राइब्यूनल ने उसको रद्द किया। ये केस हाई कोर्ट पहुंचा, हाई कोर्ट ने सही बोला, सुप्रीम कोर्ट में जाकर के लटक गया, बोला गया कि नहीं इसको दे दिया जाए जो इन लोगों का था। तो आज भी केस चल रहा, क्या हुआ नहीं, नहीं पता। फिर दूसरा आपका चंद्रबाबू नायडू गवर्नमेंट का 1100 एकड़ ज़मीन एयरपोर्ट अथॉरिटी को दिया गया। उस एयरपोर्ट अथॉरिटी में यही नवनिर्माण के लिए, इन सब चीज़ों के लिए उसका उचित मुआवजा भी नहीं मिला। कौन ज़मीन अधिग्रहण कर रहा है, कौन कब्जा कर रहा है, वो सारा चीज़ सामने।
एक तो इनके से सुन लिया जाए।
फिर आपका अभी हम रांची में आ रहे हैं, थोड़ा सा
नदीम साहब, आप ही से सवाल है, जो दोनों मुद्दा उठाए हैं, इसको वक्फ की संपत्ति किस, वो किसने दिया था? ये नहीं नहीं, waqf बोर्ड दी है उन लोगों को कि किसने दी है, इसको भी क्लियर कर दिया।
सरकार थोड़े दी थी, नहीं नहीं, ये दरअसल इन लोगों को, इन लोगों ने अधिग्रहण किया, सरकार
सरकार ने दिया है,
सरकार ने अधिग्रहण अच्छा
सरकार ने किया कि हाँ, तो उसमें ऑब्जेक्शन हुआ कि नहीं आप कैसे दे सकते हैं, हमसे पहले चर्चा करिएगा तब ना।
वही क्लियर,
मतलब माल महाराज का मिर्जा खेले होली नहीं,
हाँ वही वही
वही है।
पहला।
वही क्लियर।
कलकत्ता का इतना बड़ा रॉयल गोल्फ क्लब है, वो वक्फ की प्रॉपर्टी है।
दूसरा चीज़ ये है कि ये पूरा जो संशोधन है, बताया गया उम्मीद है, उम्मीद नहीं है ये, ये नाउम्मीदी वाला चीज़ डाला जा रहा है। यानी यूँ कहा जाए कि मुस्लिम समाज को सरकार जो है वही करवा रही है, बेगाने शादी में अब्दुल्ला दीवाना।
एक्चुअल में अभी मेरा पूरा पर्पस जो है इतना ही है कि हमारी जो प्रॉपर्टी है, झारखंड में बात कर ले, रांची में बात कर ले, रेवेन्यू साल का लिया जाता है, उस रेवेन्यू से सरकार या waqf बोर्ड मेरे पर कितना कल्याणकारी काम करती है वो तो होता, होता नहीं है, होता नहीं है।
नहीं, आप बताइए ना, आप बताइए ना, आप बहस करने के लिए आए हैं।
जैसे जैसे एक भी नया हॉस्पिटल जितना रेवेन्यू आया नहीं बना आज तक साहब, पीएससी सीएससी नहीं बन पाया,
हाँ हाँ। कितना रिवेन्यू आया आपका? सरकार के पास आपका रिवेन्यू कितना गया? कोई एग्जाम्पल उदाहरण नहीं है आपके पास?
करोड़ों में गया।
फिर वही करोड़ों में गया। दिक्कत यह है कि जब बहस करने आते हैं तो आपके पास फुल फ्लेजेड ऑथेंटिक आंकड़ा होना चाहिए। अगली बार हम बात करें, मौलाना मौलाना साहब मौलाना
नहीं नहीं, हम हम इन चीज़ों पर आपको
असल में नदीम
साहब
लाना
साहब एक ज़रूरी
इनके पास हो सकता है कुछ हो,
चाह रहे हैं,
एक ज़रूरी बात बता रहा हूँ।
इनके पास कुछ हो सकता है।
असल ये है कि असल बात जो बतानी थी कि कमाल खान साहब जो कह रहे हैं कि लोगों को एतराज़ क्यों है, और सरकारों ने जब लाया उसको, उस बिल को, कोई एतराज़ नहीं हुआ।
जी। हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
बीजेपी का क्या एतराज़ है? कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मशकूक हैं। मिसाल के तौर पे आज भी इस मुल्क में सरकार वक्फ़ की ज़मीनों पे सरकार की सरकारी कब्ज़ा है, इसमें कोई शक शुबा नहीं।
सामने देखिए,
काफ़ी ज़मीनें सरकार की तहवील हैं अलग अलग सूबों में, स्टेट में। अब इस ये जो संशोधन बिल आ रहा है उसमें ये लिखा है कि ज़िला मजिस्ट्रेट कलेक्टर खुद मुख्तार होगा।
क्या बोल रहे हैं?
अपने आप को सीधा कर लीजिए।
अगर आप मुसलमान की ज़मीन है, वक्फ़ की ज़मीन है, कह दिया कि नहीं ज़मीन ये वक्फ़ की नहीं है, उसको माना जाएगा। इसलिए लोगों को अंदेशे हो रहे हैं।
नहीं देखिए, दूसरा यहाँ अंतर जो है, जो पार्लियामेंट में बात आई है कि आप किसी की ज़मीन को कह देंगे वो आपकी ज़मीन है तो इसका मतलब कि उसकी आपकी ज़मीन हो गई।
जी। ऐसा नहीं होता है।
ये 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 दोनों की चीज़ें क्लियर
नहीं
ये गल ये,
होनी चाहिए।
सर, कह दे उसका
ये निहायत गलत
आप कह रहे हैं कि सरकार ने नहीं नहीं वो क्लियर होना चाहिए।
बाकायदा रजिस्ट्रेशन होता है, वो लिखित होता है।
नहीं। क्लियर ये है मोहतरम कि वो हो ही नहीं सकता। आपकी ज़मीन को हम अपनी ज़मीन कहते हैं, ये कैसे हो सकता है?
वही वही।
ये गलत नहीं, ये है अफवाह है ये।
हाँ कमाल साहब, आप कुछ कह रहे हैं।
इसका इसको जी
देखिए, मैं इसको ऐसा है कि जो प्रस्ताव आपका बिल का पेश की लोकसभा में, तो वो पास तो हुआ नहीं है, बहस होती है उसके बाद ना पास होता है। पहली हंगामा कहाँ कहाँ आपका उनके चीज़ों पर आपको ऑब्जेक्शन है, उसको कहना चाहिए। अभी भी है आपका।
वो तो ऑब्जेक्शन ही कह रहे हैं कमाल साहब, जेब साहब तीनों लोग तो
जेपीसी पे जाने का मतलब ही यही है।
नहीं नहीं, अब तो वहाँ गए, गए, गए लेकिन लोकसभा में वहीं निष्पादन कराना चाहिए था।
हाँ।
हंगामा करने की क्या ज़रूरत थी कि हाँ हाँ यहाँ वहाँ मुस्लिम समाज के भी एमपी हैं, तीस आपका एमपी मुस्लिम से है।
नहीं, आप भी कम हंगामा नहीं करते रहे हैं, बहुत सारे मुद्दे हैं कि आप भी कम हंगामा।
नहीं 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 नहीं, वहाँ आपका सुझाव को माने, ऐसी बात नहीं है। आपके हित के लिए भारत सरकार लाई है, कोई मुसलमानों का ये विरोध करने के लिए नहीं लाई है।
नहीं नहीं, हम तो मांग रहे हैं कि आप हमको राजेंद्र सच्चर का रिकमेंडेशन पास कर दीजिए, रंगनाथ मिश्रा कमेटी पर एक्शन ले लीजिए, इतना ही तो बोल रहे हैं।
एक बात कमाल साहब को शायद इतला है कि नहीं, वो बिल खुद सरकार ने उसको दे दी, उसके हवाले कर दी।
उसी में तो एमएसडीपी है, एमएसडीपी पर एक्शन ले लीजिए,
जी,
नहीं नहीं,
कहाँ लिया गया है?
ये अपोजिशन के
पार्लियामेंट।
ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को गई वो तो अलग है, मेरा होना सुझाव पर मैं दे रहा हूँ।
हंगामा नहीं हुआ। हाँ। जी जी।
मैं आज मान लिया कि आप लोग के बीच में चर्चा में बैठा हूँ, कोई आपका ए, ये करके नहीं बैठा हूँ।
जी।
मैं जो मुसलमानों के हित में होगा, पार्टी में भी बोलता हूँ, सरकार में रहा भी तो किया, और आज यहाँ भी कि जहाँ ना इख्तलाफ है तो उस चीज़ों को कि हाँ भाई यहाँ ऑब्जेक्शन होनी चाहिए। अब जैसे कि मुतवल्ली होते हैं, जिलों में मुतवल्ली होते हैं, और वो प्रबंधन समिति वही रिपोर्ट करके जिला का, अगर जिलों में है तो जिला प्रशासन आपका खाली कराए, हम नहीं है आपका कब्जा वक्फ की संपत्ति पर कब्जा किया है तो डीसी को कराना है, और नहीं है तब ट्रिब्यूनल में आता है, ट्रिब्यूनल है, सो डायरेक्ट आपका कोर्ट में नहीं जाता है वक्फ का फैसला।
जी।
यहाँ भी तीन वो जज हम लोग उस समय थे, तीन जज आपका यहाँ बहाल थे, झारखंड का भी आपका ये है। तो सवाल रहा कि है कि नहीं है, ये तो जांच के जांच के बाद का है, लेकिन पहले कानून को देख ले, उसको पास कर ले। कोई भी ऐसा हमको नहीं लगता है कि भारत सरकार कोई ऐसा काम करेगी जो मुसलमानों का ये चीज़ है। सिया आपका waqf बोर्ड होता है और सुन्नी waqf बोर्ड होता है, तो वो जो आपका ये है कि उनके हक में ही होगा, और हक में है तो नाइंसाफ़ी तो
हम्म।
नहीं नहीं डाउट
नहीं हो सकती है। सरकार को ये बताने की ज़रूरत है कि हाँ भाई ये ये है। और अब तो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के पास चली गई है, उसमें पक्ष और विपक्ष का सब है, जहाँ खामी है उसको दूर करने का उन लोग काम करेंगे और सरकार इस पर अड़ेगी नहीं। हम एगो प्रस्ताव लिया है उसमें कि भाई ये ये होना चाहिए।
सर एक मिनट हम बोलेंगे।
हाँ।
जैसे कमाल साहब जो बोल रहे हैं कि भाई हम ले आए आपके फेवर में है, मान लिए सब कुछ। अभी जैसे इतनी देर की बातचीत में इन्होंने दो बातें कही जो जिसने मुझे क्लिक किया ज़्यादा। एक तो अंजुमन का इन्होंने मिसाल दी कि भाई वहाँ किराया नहीं दे रहे थे दुकानदार, ये सही बात है, ये बड़ा नोन फैक्ट है ये।
एग्जाम्पल दिया।
और जब उन पर सख्ती बरती गई तो वो उन्होंने किराया देना शुरू किया। अब दूसरा बात, दूसरा पॉइंट इनका ये है कि भाई आपके फेवर में है आपका जो, अब जैसे मान लीजिए कि वो तमिलनाडु का एक पूरा गांव है ये जिस पर waqf बोर्ड का दावा है, कलकत्ता का जो royal golf club international club है सर, वो waqf बोर्ड कह रहा है कि मेरा है। नदीम अभी जैसा बता रहे थे कि आ, कौन सी बिल्डिंग है हैदराबाद में, सूरत में नगर निगम पूरा वो waqf बोर्ड का कहना है कि ये मेरा। तो ट्रिब्यूनल है ना, अगर आपकी नीयत साफ है, सचमुच आप चाहते हैं कि waqf बोर्ड काम करे और इस मेरे किसी काम से या इस बिल से ही बोलिए कि मुस्लिम समाज में कोई निगेटिव मैसेज नहीं जाए, जो कि अभी हो रहा है, जिसकी वजह से हम लोग यहाँ बैठे हुए हैं, नहीं तो हम लोग दूसरे टॉपिक पे बात कर रहे होते अभी। waqf बोर्ड पर ही क्यों कर रहे हैं? क्योंकि इसको शक की नज़र से लोग देख रहे हैं। संसदीय टर्म में कहें तो जेपीसी में भेजा गया है। तो अगर नीयत सच में साफ रहती, एक मिनट सर, एक मिनट, let me finish.
नहीं जेपीसी भी तो विचार करेगी ना, जेपीसी भी तो विचार करेगी, आपसे राय लेगी ना भाई, तो वो आपकी राय क्या
नहीं नहीं नहीं, मैं दूसरी बात बोल रहा हूँ। मैं बोल रहा हूँ कि अगर यहाँ पे सरकार का सिर्फ ये मकसद होता, सिर्फ एक मकसद होता कि भाई हमको ये जो मुस्लिम कम्युनिटी है, जो इनकी मिल्कियत है, इसको हमको सुरक्षित रखना है या इसकी गवर्निंग सिस्टम मैकेनिज्म है उसको और एम्पावर्ड करना है, तो आप ट्रिब्यूनल को मजबूत करते ना भाई।
ठीक करना है। हाँ
कैसे कमाल भाई अभी बोले कि सख्ती बरता गया तो किराया देना शुरू किया। तो जहां जहां सरकार जो लॉजिक दे रही है कि देखिए पूरी लिस्ट है इसकी, ये हवा में नहीं है, पूरी लिस्ट है इसकी, 10-15 लिखा हुआ है, मैं लाया हूं। तो पूरी लिस्ट है कि यहाँ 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 waqf बोर्ड का दावा है कि ये प्रॉपर्टी हमारी है, लेकिन सरकार ने कब्जा कर लिया, इंडस्ट्रियलिस्ट ने कब्जा कर लिया अलग अलग तरीके से। तो सरकार यहाँ पर ये तर्क दे रही है कि हम आपको और एम्पावर करेंगे। अरे भाई, तो एम्पावर ही करना है तो उसके लिए एक बॉडी है ट्रिब्यूनल जो डिस्प्यूट यहाँ, तो आप उसको एम्पावर कीजिए। अंजुमन के दुकानदार कब से 20 साल से नहीं दे रहे थे किराया, 50 रुपया 150 देता है सर, अब दे रहा है ना।
अभी भी नहीं दे रहे, अभी भी नहीं दे ना ना अभी भी बाकी है।
तो आप ट्रिब्यूनल को भी क्यों नहीं मजबूत कर देते हैं?
चलिए,
ट्रिब्यूनल तो मजबूत है ये है, वो तीन जज
तो आप नहीं है मजबूत, मजबूत रहता तो
नहीं,
का है, तीन जज का
ना ना।
ट्रिब्यूनल मजबूत नहीं है, ट्रिब्यूनल
है बैठते हैं, और उसको है
सुनिए सुनिए, जज की भी बात आई।
मजबूत नहीं है। देखिए
परमानेंट, उसको परमानेंट ये बोर्ड रहे कि हाँ सरकार परमानेंट ये बैठ, वही आपको ठीक करने के लिए ये है। और जहाँ तरमीम की जरूरत नहीं है वहाँ सुझाव दीजिए।
ए,
इसी के लेकर आज यहाँ तो दूरदर्शन में भी discussion हो रहा था।
ए देखिए, दूसरा अभी जो नदीम ने जैसा कहा, और एक मिनट हम एक मिनट हम बोलना चाहेंगे, इजाजत दीजिए, कि अभी जो देश का सिनारियो है, देखिए सर, आप कितना भी परहेज कीजिएगा ना तो बात पॉलिटिक्स की तरफ मुड़ जाती है।
देखिए हमारे हम
अभी जो मौजूदा सिनारियो है, लगभग सब लोग टच कर रहे हैं दबे लहजों में, और ये होना भी चाहिए, एक मर्यादित डिबेट में हम लोग बैठे हुए हैं, पॉलिटिकल डिबेट में नहीं बैठे हुए हैं हम लोग। लेकिन वो बात चली जाती है कि अभी आप देखिए कि एक खास ऑर्गेनाइजेशन के पास पूरी लिस्ट है कि बाबरी मस्जिद के जैसी कितनी मस्जिदें हैं। मेरा जातिगत मामला ये है कि मिलना चाहिए, <coughs> जिसकी जो चीज़ है, जिसकी जो मंदिर है, जिसका जो मस्जिद है, उसको दे दीजिए भाई, ख़त्म कीजिए ये सब। तो अब इसी में क्या है कि बहुत सारी जो मांगे हैं,
हमारा समय खत्म हो रहा है।
देखिए
हाँ
तो एक एक बस एक मिनट ख़त्म कर रहे हैं। तो कुछ लोगों का डाउट ये है जो जिसकी वजह से इसको जेपीसी में भेजना पड़ा कि वहाँ पर आसानी होगी।
मेरा समय खत्म हो रहा है।
कमाल सर जो है वो बातचीत बहुत अच्छा की है, लेकिन रहते रहते प्रवक्ता बन जा रहे हैं, वो भी दिक्कत हो जा रहा था।
वो तो स्वाभाविक है, जिस पार्टी में रहेंगे वो तो वो तो
बहरहाल कहना एक्चुअल में यही था कि झारखंड में रांची में भी वक्फ की प्रॉपर्टी है। उस प्रॉपर्टी में जो लोग दुकान का किराया नहीं देते हैं, गोदाम का किराया नहीं देते हैं, कम देते हैं, उसको ठीक करवाना चाहिए था, करना चाहिए था।
बहुत है, कम देते हैं, अभी दे रहा है।
सरकार ज़मीन जो है रेलवे कई,
नहीं, आपने कभी आवाज उठाई क्या कि हाँ उनको देना चाहिए?
ये जो वक्फ की प्रॉपर्टी है उन लोगों ने आवाज़ उठाई। हम लोग सामूहिक तौर पर जब अंजुमन इस्लामिया में हैंडल करते थे तो waqf_board के सीईओ को भी हम लोग घेराव किए थे, बोले थे, उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। सरकार को भी बताया गया था, सरकार ने भी हमारी ज़मीनों को कब्जा कर रखा है। और जो अधिकारी है एक्चुअल में सिर्फ अभी वो रेवेन्यू जनरेट करने वाला है, उस रेवेन्यू के जो माध्यम से हमारा कल्याणकारी काम होना चाहिए था वो नहीं है। ना स्कूल है, ना कॉलेज है, ना ब्लड बैंक है, ना और
बिल्कुल मौलाना साहब।
एक मिनट, हाँ, अभी अच्छी बात यह है, बहस तो बड़ी अच्छी हुई, लेकिन ये एक अच्छी बात यह है कि all India Muslim personal law board जो हिंदुस्तान के मुसलमानों की सबसे बड़ी संस्था है, उनके तमाम लोगों ने यह फैसला किया है कि जो इकतीस मेंबर हैं जेपीसी के जो बनाए गए हैं, उन तमाम लोगों से मिलेंगे, बराह रास्त मिलेंगे, अपनी बातें रखेंगे और उम्मीद है कि वो चीज़ें तरमीम करना, संशोधन करना, उस पर एतराज़ नहीं है किसी को, वो चीज़ें तरमीम करना जो मुसलमानों के हक़ में है, waqf_board के हक़ में है, और इस तरह की जो बातें हो रही
बाकी चीज़ों के लिए है।
हम्म, बात रखनी चाहिए।
हैं। तो अब यह है कि ये तय हो गया है all India Muslim personal law board का मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी सदर हैं, कल बयान उनका आया है कि उन तमाम मेंबरों से मिलेगा और उम्मीद है कोई मुनासिब हल निकल जाएगा।
असली बात अभी बता रहे हैं।
हाँ, मेरा समय चूँकि खत्म हो रहा है। 21 लोगों की जो कमेटी बनी है, संयुक्त संसदीय समिति, उस संसदीय समिति के साथ सामने आप अपनी बात रख सकते हैं, चिट्ठी भेज सकते हैं, मेल एड्रेस देंगे, मेल भेज सकते हैं और आपको जो कहना है वो कह सकते हैं।
हम्म।
आने वाले दिनों में पता नहीं कब जो संयुक्त समिति रिपोर्ट देगी उसके हिसाब से सरकारें काम करेगी। आप सब आए, बहुत बहुत धन्यवाद, आभार, जोहार, नमस्कार, शुक्रिया।